कि जैनिन नमस्कार दोस्तों बहुत सारी बच्चों की कमेंट्स आ रहे हैं ऐसा सी जी डिकी रनिंग को लेकर बहुत सारे बच्चों के अभी बीवी टाइमिंग नहीं आ रही है आपमें से कई बच्चें आदे ऐसे जो अभी भी पांच ड्राउंड में करोगे तो भी दाज हो सकता अगर आप लिए रेनिंग नहीं कि दूसरा आपको पांच किलो मेंटर आपको बताएं चोबीस मिनट में करने हैं चोबीस मिनट में अब जिन बच्चों का वेट ज्यादा है वजन ज्यादा उनके लिए थोड़ा मुस्किल्टास ह हो जाता चोबीस मिनट में पांच किलो मेंटर करना तो कैसे करें इसको अगर आपके 26 मिनट 27 मिनट 28 मिनट लग रही है तो आप 3-4 मिनट अभी आपके पास में 2-3 दिन चार दिन का आप तोड़ सकते हैं देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं जब भी आप रनिं जैन का एक हिस्सा है और फिजिकल एक साइस का एक हिस्सा है इसको आपको स्विकार करना आपको सहन समता बढ़ानी अपनी कि में ज्यादा देर तक दर्थ को सहन करें उससे हार नहीं मानने जितना आप सेंगर सकते उतना हिए आप जल्दी रनिंग कवर करोगी डर्थ होता रहेगा सरीद में ठीक है दूसरी बात एक बहुत सोरे बच्चे गलती करते हैं पांस किलोमेटर के रणिंग में आपने भी देखा होगा जैसे बोलते हैं कि आपको धाय किलोमेटर रणिंग नॉर्मल करनी है मैं आपको पहले भी बोला था नॉर्मल का मतलब इतना नहीं है कि आप बहुत कम तेज़ दोड़े अगर बहुत कम दोड़ोगे आपको अगर धाय किलोमेटर में मानके चलिए समय अगर तेरा मिनट या इससे ज्यादा लग गया तो पूरे चांद से जहा कि अभी आप फेल हो जाओगे की पूरे-फूरे चांद से जहे कि आप फेल हो जाऊगे अगर आपको धाइक किलोमेटर पहले अधाय किलोमेटर में तेरा मिनिट लग रहे क्या होता है इसे इसे छोड़ना नहीं है। maximum course करना है कि आपको दोडना ही दोडना है कि अब देखो क्या करना है जब भी आप 0.5 किलोमेटर पे ले की रुनिंग करो मैंने पेले बुरता आप पचिस करो कि इसे 10 यारा मिनेट के अंदर अंदर डाल दो आप आगे की सोचो उमत की आगे की रनिंग कैसे होगी आप ये मानके दोड़ो की मुझे दाई किलो मिटर की दूरी जाना है, अब अब आप चलिए 10-10, अब आप आप 25 डोरी पैदल भी चलो। लोंग रनी ऐं कोई टेंसटीन निय। पैदल चलके भी tap होजाते हैं, बच्चे आप नहीं चलते हो तो बहुत अच्छी बात है कि आप उसके बाद में अगर नॉर्मल रणिंग करो अच्छे दोड़े फिर आप बिल्कुल जोगिंग वाले रणिंग कर सकते हो वापस पॉन सुमेटर तो इसका जो आपका सांस फूला है जो बोड़ी में पेन ब REDूंगा कर सकते हैं गायं पॉद्रा ने स्मय हटे और धिर दोरते हैं और फिर क्या होता है फिर उनको लगता है लग गए पंदर मिनिट अब ग्यारा मिनिट में कैसे दो यह गलती नहीं करने हैं मेक्सिमम आपको धाय किलोड दिमाग में को एक तो पोजिटिव रखना लोंग रणिंग में सबसे बड़ी खास बात है कि हां मैं कर सकता हूं और करना ही है तकलीफ होगी गिर के नहीं पड़ भी रहे क्या होता है कुछ बच्चे क्या करते हैं बिल्कुल बैस एक हिस्टे पकड़ लिए अब उसी से दोड़ रहा है इसी गलती कभी नहीं करनी है बीच बीच में आपको अपनी जो रबतार है तेज करनी है तेज करनी है तेज करने से क्या होता है यहां पर आपको सेकि कम करेंगे बार बार और वह आपको लास्ट में बहुत मज़र देने वाली कुआ है क्योंकि लाइस्ट में पूक्ष होता है जो पार प् delivers कि रहन को धाई से लेकर च्यार किलोमेटर यह जो डेड़ किलोमेटर का फ्रेंट होता है ना यह थोड़ा सा मुश्किल होता है तो इसमें खुद को पोजीटिव रखना बहुत जरूरी है ठीक है आपका जो रनिंग का ज्यादा तर्ट जिए जगा होगा ना उसे सन वह इस प्रकार से होगा जिसे मान आपके शुरू ही यहां पर जाके टोकन लिए और वापस आना यह सबसे बेस्ट होता है डाय किलोमेटर रनिंग जाना तो उससे क्या को नफिदेंस आता है कि हां में पहुंच गया डाय किलोमेटर अब मुझे वापस जाना है जब लंबा दोड़ाते हैं तो आसा नेगिट मिटर तो उसके साथ जो तो उससे बहुत मदद मिलती है तो अब हो रहा कि आपके साइड कोल में दर दोता है तो ध्यान रखना मुठी बंद करके अंगूटा इस प्रकार से नीचे कर लिजिए लोंग रनिंग है आप मुझ से सांस ले सकते हैं जब भी आपको लगे कि आप दीरे दीरे दोड़ने की आज़त पड़े कि मुझे लग रहा हु तो पंजे पर दोड़ना शुरू कर दो जब आप पंजे पर लगाओ के ना तो इस्टेप क्या वागा ज्यादा बड़ा फुलेगा इसलिए पंजे पर दोड़ने की कोशिए करना जब भी आपको लगे मेर सब्सक्राइब करने के लिए मुझे सांस ने लेते और इसका कोई जिग नहीं होता लेकिन आपका सांस फूलने लगा तो मुझे सांस लेजिए कोशिश करिए कि पांस किलोमेटर के रनिंग के दोरण आपको पानी की ज्यादा ही नीड है तो एक घुट पीजिए नहीं तो पीजिए क्योंकि शरीर होता है पूरा अंदर से गरम ठंडा पानी पीके समस्या हो जाती है फिर दलोता सुरू ज्यादा तर दर्द कब शुरू होता है जब आप रणिंग कर रहे हो प्यास लगी आपने पानी फिली फिर आपके हमें 100% कोल में दर्द होगा पैरों के सब्सक्राइब अगर ज्यादा दर्द है तो एक दिन पहले पहले लेलो लेकिन रंणिंग वाले दिन पहले नहीं लेकर आपके और भी किसी भी बोड़ी पार्स में कोई दर्द है तकलीप है उस पर भी फोकस करना तो उसको क्या है आपको शेहन करने के शमता अपनी बड़ क्यों क्योंकि आपके अंदरे कॉन्फिदेंस रहेगा कि में डाय किलोमेटर दोड़ लिया हूं कुन्फिदेंस बहुत अच्छी बात होती है ध्यानक और लोंग रनिंग है पोजिटिव वाइब होना भोजरूरी जितना पोजिटिव आप रहोगे उतना ही आपको फाइद कज समय झापको्त क्यों अच्छी ।